फ्रेंड, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। तो गाइज आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं Canada T20I tri series का जो मुकाबला खेला जाएगा 28 सितंबर को नौ बज के तीस मिनट पर रात को ये मुकाबला खेला जाएगा कनाडा वर्सेस नेपाल के बीच में। देखो ट्राई सीरीज़ खेले जाने वाली है, इसमें एक और टीम पार्टिसिपेट कर रही है और उसका नाम है ओमान। तो देखा जाए तो तीन टीमें पार्टिसिपेट करने वाली हैं, कनाडा, नेपाल और ओमान। अगर मैं आप लोगों को अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊं कि सबसे स्ट्रॉन्ग कौन सी टीम रहने वाली है, तो वो रहने वाली है भैया कनाडा की टीम। कनाडा की टीम बहुत मजबूत टीम है, इनके पास बहुत ही अच्छे लाजवाब खिलाड़ी हैं। लेकिन देखो क्रिकेट है, होने को कुछ भी हो सकता है। अगर ऑन पेपर आज भी बात की जाए तो कनाडा की team in compare of Nepal ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम रहने वाली है। वीडियो हमेशा की तरह काफ़ी इन्फॉर्मेटिव, काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, ताकि देखो एसोसिएट नेशन ये जो कंट्री होती हैं इनके बारे में काफ़ी कम लोगों को नॉलेज होती है। अगर आप ऐसे में मेरी वीडियो देख रहे हो तो बिल्कुल सही जगह पे आए हो। बस वीडियो में आप लोग बने रहिएगा ताकि जो भी चीज़ें मैं आप लोगों को समझाऊं मैं भी अच्छे से समझा पाऊँ, आप भी अच्छे से समझ पाओ। तो कौन से खिलाड़ी आज टीम में लेके चलना है, सीवीसी किसको करना है, किसको ड्रॉप करना है, A to Z proper information, proper knowledge आपको मिलने वाली है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मैच डिटेल की बात कर लेते हैं। तो 28 सितंबर नौ बज के तीस मिनट पे ये मुकाबला आप लोगों को Maple Leaf North West ground King City पे होता हुआ दिख जाएगा, जो कि टी ट्वेंटी फॉर्मेट में खेला जाएगा। अब देखो अगर इन दोनों टीमों के बीच की बात की जाए, पहले ये देख लो ग्राउंड रिकॉर्ड, जो कि आठ मैचेस इस वेन्यू पे खेले गए हैं। बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने तीन, चेजिंग करने वाली साइड ने चार मैच को विन किया है और एक मुकाबला जो कि नो रिजल्ट या फिर टाई हुआ है। एवरेज स्कोर बहुत ज़्यादा नहीं बनता है, 130 टू 140 आप लोग मान के चल सकती हो। लेकिन देखो ये डिपेंड इस पे करेगा थोड़ा सा, कनाडा की team in compare of Nepal, जैसे कि मैंने कहा मजबूत टीम है। और अभी आप लोगों को लेटेस्ट में ही बता रहा हूँ, वर्ल्ड कप के क्वालिफायर के मैचेस खेले जा रहे थे, पॉइंट्स टेबल पे नंबर एक पे कनाडा की टीम थी। हाँ वो ओडीआई फॉर्मेट में मैचेस खेले जा रहे थे, ये टी ट्वेंटी I format में मैचेस खेले जाएंगे। लेकिन आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देना मेरा काम है तो प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दूंगा। कनाडा के बैटर टॉप मतलब रन स्कोरर में भी टॉप में थे, कनाडा के बॉलर भी टॉप विकेट टेकर में टॉप में थे, कनाडा की टीम टॉप में बनी हुई थी। वहीं नेपाल की टीम मतलब बॉटम पे थी, सबसे नीचे में से इन लोगों का नाम था। अब देखो अगर हेड टू हेड की बात की जाए पिछले पाँच सालों में तो मात्र एक ही मैच खेला गया, लेकिन उस मैच को नेपाल की टीम विन की थी। लेकिन अभी जो करंट प्रोग्रेस को देखते हुए मैं आपको बता रहा हूं कि कनाडा की टीम बहुत मजबूत रहने वाली है नेपाल के सामने। अब देखो बात सबसे पहले कनाडा की ही खिलाड़ियों के करते हैं, तो इनके तरफ से क्या कुछ पॉसिबल Playing 11 हो सकता है विथ रिसेंट फॉर्म। आप लोग ध्यान देना भाई, आप लोगों के लिए वीडियो है तो मैं चाहूँगा आप लोगों का अटेंशन यहाँ पे मिलना चाहिए। बाकी देखो वीडियो में आप लोग बने हो ना तो लाइक करना, जो लोग चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना, ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो यहाँ पे से चलिए प्लेयर्स की बात करते हैं। तो एरन जोन्स इनके एक हार्ड हिटर बैटर हैं। अगर परफॉर्मेंस की बात की जाए तो अभी देखो क्वालिफायर के भी जो मैचेस खेले जा रहे थे बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं था। लेटेस्ट में इकतीस रन इन्होंने किया था।
और उससे पहले यहाँ पे zero run zero run zero wicket, दस रन और जीरो रन, ये इनका परफॉर्मेंस है। हेड टू हेड में ये खेले नहीं है, वेन्यू पे भी ये नहीं खेले हैं। लेकिन देखो टी ट्वेंटी में ध्यान देना भाई चालीस की औसत है, इस चीज़ का ध्यान रखना। अभी तो ये औसत गिर गई है और मई जून में ना ये औसत पचास और बावन की थी। एरन जोन्स हो गए और इनके तरफ एक और खिलाड़ी खेलते हैं रियान पठान, ये ज़बरदस्त खिलाड़ी हैं। रियान पठान तो खैर स्क्वाड में नहीं है, लेकिन एरन जोन्स टी ट्वेंटी में इनका ध्यान रखना। देखो फर्स्ट बैट करते हुए सोलह मुकाबले में पाँच सौ सड़सठ रन है, चालीस की औसत है। चेजिंग करते हुए सात मुकाबले में दो सौ चौरासी रन है, चालीस की औसत है। दोनों पारी में यह खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है, टी ट्वेंटी फॉर्मेट के हिसाब से इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहने वाला है, ठीक है। उसके बाद देखो कन कनवरपल थातकुर की बात करते हैं। रिसेंटली ज़्यादा इन्होंने कुछ किया नहीं है और वैसे हेड टू हेड वेन्यू पे भी ये खेले नहीं है। टी ट्वेंटी में एक ही मैच खेले हैं, तो एक मैच के बेस पे हम लोग ज़्यादा जज नहीं कर सकते हैं। और वो सेकेंड इनिंग में बैटिंग इन्होंने किया था जहाँ पे तीन रन किए थे। और दिलप्रीत बा, बाजवा की बात करते हैं तो रिसेंटली देखो जो ओडीआई क्वालिफायर के मैचेस थे छप्पन का एक स्कोर इनका आया था। हेड टू हेड वेन्यू पे ये खेले नहीं है, वैसे ये बॉलिंग भी करते हैं। अब देखो बैटिंग से टी ट्वेंटी के स्टेट्स मैं आपके सामने रख रहा हूँ। आठ मुकाबले में एक सौ इकहत्तर रन है, चौबीस की औसत है। वहीं एक पारी में बॉलिंग किए, एक विकेट भी इनको मिला है। और फर्स्ट इनिंग में पंद्रह की औसत है, फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग से एक विकेट है एक पारी में। सेकेंड इनिंग में सैंतीस की औसत है। देखो सेकेंड इनिंग में ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, बॉलिंग ये करते हैं लेकिन बहुत कम बॉलिंग करते हैं, तो as a batter second inning में आप चाहो तो कंसीडर कर सकते हो। और निकोलस कीटोन की बात करते हैं, रिसेंटली देखिएगा तिहत्तर और संतावन, ये दो बेहतरीन पारी हैं। बाकी हेड टू हेड वेन्यू पे ये भी नहीं खेले हैं। टी ट्वेंटी में ओवरऑल इकतीस की औसत है, बॉलिंग बहुत कम करते हैं, ठीक है। लेकिन हाँ ओडीआई के जो क्वालिफायर के मैचेस खेले जा रहे थे वहाँ पे ये बॉलिंग कर रहे थे, लेकिन बहुत कम करते हैं। चार पारी में एक ही बार मतलब मतलब इक्कीस मुकाबले के मात्र चार पारी में बॉलिंग किए हैं, एक विकेट निकाले हैं। वेन्यू पे भी देखिएगा तैंतीस की औसत है, ये इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हो सकता है फर्स्ट इनिंग में बैट करते हुए। माफ़ कीजिएगा चेजिंग में बैट करते हुए तेईस की औसत है और फर्स्ट इनिंग में बैट करते हुए तैंतीस की औसत है। हेड टू हेड वेन्यू नहीं खेले हैं, अगर मैं गलती से वेन्यू बोल दिया हो तो यहाँ पे थोड़ा सा आप लोग इग्नोर करना। श्रेयस मोवा की बात करते हैं, ओडीआई का जो अभी खेला जा रहा था क्वालिफायर मैचेस, ठीक ठाक सा परफॉर्मेंस था, डिसेंट सा परफॉर्मेंस था। हेड टू हेड वेन्यू पे ये खेले नहीं है। टी ट्वेंटी की बात करते हैं तो छब्बीस की औसत है, फर्स्ट इनिंग में बैट करते हुए बत्तीस की औसत है, चेजिंग में उन्नीस की औसत है। तो फर्स्ट इनिंग के बैट में आप चाहो तो इनको ट्राई कर लेना। हर्ष ठाकरे की बात करते हैं, लाजवाब खिलाड़ी भाई, जितनी तारीफ की जाए ना इस खिलाड़ी की कम है, मतलब लाजवाब इन्होंने परफॉर्मेंस किया है। अभी जो ओडीआई क्वालिफायर के मैचेस खेले जा रहे हैं तो मैं आप लोगों को ऐसा करता हूं, दिखा देता हूं। और ये ओडीआई के जो क्वालिफायर के मैचेस खेले जा रहे थे, देखो कनाडा की टीम टॉप में है, बारह में से आठ मैच को विन किया। नेपाल की भी टीम खेल रही थी जहाँ पे आठ में से सिर्फ एक मैच विन किया, ठीक है। थोड़ा सा एक और चीज़ मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, और यहाँ पे देखना, कहाँ है भाई, हाँ ये देखना, ये चीज़ देखना, ये मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। देखो डियॉन हेलेंगर इनके एक बॉलर हैं, बारह पारी में पच्चीस विकेट, ये बॉलिंग से थे, कनाडा के बॉलर हैं, यहाँ पे भी कनाडा के बॉलर, टॉप टू कनाडा के बॉलर। बैटिंग में देखना यहाँ पे भी टॉप में दो यहाँ पे कनाडा के बैटर हैं हर्ष ठाकरे, जिनके बारे में बता रहा था भाई चौवन की औसत से रन करके आ रहे हैं। अभी ओडीआई का जो क्वालिफायर मैचेस खेले जा रहे थे और वो अभी मैच खत्म नहीं हुआ है। अब अगेन वो मुकाबला 25-26 अक्टूबर से कंटिन्यू होगा, जहां पे देखो चार सौ नवासी रन बारह मुकाबले में इन्होंने किया। प्रगात सिंह ग्यारह पारी में चार सौ बत्तीस रन तैंतालीस की इनकी औसत है। तो आप ध्यान रखना है कनाडा की टीम गजब के फॉर्म में, इनके खिलाड़ी लाजवाब खिलाड़ी हैं। इनफैक्ट ये सीवीसी वाले खिलाड़ी हैं, रिकॉर्ड देख ही सकते हो आप लोग, ज़बरदस्त खिलाड़ी है। इनफैक्ट इनको सीवीसी करके चलना है। डिलोन हेलेंगर इनके बारे में भी बता रहा था, कंटिन्यूसली हर मैच में इन्होंने विकेट निकाला है, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं सीवीसी वाले, ये भी खिलाड़ी रहने वाले हैं, चाहे किसी भी इनिंग में बैटिंग बॉलिंग करें, इंपॉर्टेंट है। अखिल कुमार की बात करते हैं और यहाँ पे देखिएगा, और कोई ज़्यादा खासा परफॉर्मेंस नहीं है, हेड टू हेड वेन्यू पे खेले नहीं है। टी ट्वेंटी में मात्र सोलह की औसत है, लेकिन मैचेस भी मात्र दो है, तो दो मैच के बेस पे हम लोग ज़्यादा जज नहीं कर सकते हैं। फर्स्ट इनिंग में भी एक मैच है, सेकंड इनिंग में भी एक मैच है, तो उसके बेस पे क्या ही बताऊं। हाँ, साद बिन जफर इनके तरफ से एक विकेट टेकर नेचर के बॉलर है, इंपॉर्टेंट बॉलर हैं, कंटिन्यूसली इन्होंने विकेट निकाला हुआ है, इनका ध्यान रखना। हेड टू हेड में पहले खेले हैं, जहाँ पे एक ही मैच खेले थे, दो रन किए हैं, दो की औसत है। हेड टू हेड में इन्होंने देखोगे एक मुकाबले में बॉलिंग भी की है, खैर विकेटलेस गए हैं, वेन्यू पे बैटिंग बॉलिंग की नहीं है। टी ट्वेंटी में ओवरऑल देखिएगा इनकी चौबीस की बॉलिंग से औसत है, माफ़ कीजिएगा बैटिंग से औसत है, बॉलिंग से भाई तैंतालीस पारी में पचास विकेट है, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है। फर्स्ट इनिंग में देखो सोलह पारी में बाईस विकेट है, सेकंड इनिंग में सत्ताईस पारी में अट्ठाईस विकेट है, तो फर्स्ट इनिंग के बॉल में और भी इंपॉर्टेंट है। परवीन कुमार की बात करते हैं, कोई खासा फॉर्म तो नहीं है, हेड टू हेड वेन्यू वगैरह खेले नहीं है, टी ट्वेंटी में भी दो ही मैच खेले हैं। एज अ बैटर सोलह का स्कोर किए हैं, बॉलिंग से दो पारी में बॉलिंग तो मिली है लेकिन विकेटलेस गए हैं, उतना इंप्रेसिव डाटा देखने को मिल नहीं रहा है। कलीम सना इनके तरफ से मस्ट पिक वाले खिलाड़ी हैं, इनफैक्ट फर्स्ट इनिंग के बॉल में आप चाहो तो वीसी ट्राई कर सकते हो। हेड टू हेड में एक मैच पहले खेले हैं ये अगेंस्ट नेपाल, जहां पे एक विकेट इनको मिला है। टी ट्वेंटी में देखिएगा तेईस मुकाबले में बत्तीस विकेट इनके नाम है, जहां पे फर्स्ट पारी में सात मुकाबले में ग्यारह विकेट है, चेजिंग में पंद्रह इनिंग में इक्कीस विकेट है, ठीक है, मतलब सेकेंड बॉल में पंद्रह मुकाबले में इक्कीस विकेट है। और बेंच पे जो खिलाड़ी है रियान पठान, हाँ इन्हीं के बारे में मैं कह रहा था, इनका भी टी ट्वेंटी में ज़बरदस्त औसत रहता है। अभी तो देखो गिर के इनका भी लगभग चालीस का आ गया है। इंपॉर्टेंट खिलाड़ी अगर खेलते हैं तो ध्यान रखना। बाकी रविंदर पाल सिंह का भी आप लोग देखना चाहो डेटा देख सकते हो, और तैंतीस मैचों का एक्सपीरियंस है, छब्बीस की इनकी औसत रहती है। फर्स्ट इनिंग में इंपॉर्टेंट हो जाएंगे अगर खेलेंगे तो तीस की औसत है। बात करते हैं देखो नेपाल टीम की, और इनके तरफ से आप लोगों को कुशाल ब्रूटेल ओपन करेंगे। हालिया फॉर्म देखिएगा, बॉलिंग भी कर रहे हैं, यहाँ पे एक मुकाबले में तेरह रन चार विकेट। ये ओडीआई के जो क्वालिफायर के मैचेस खेले जा रहे थे, मैं बार बार उस चीज़ पे फोकस कर रहा हूँ। हेड टू हेड में पहले एक मैच खेले हैं, चौंतीस रन किए हैं, बानवे का स्ट्राइक रेट है। वेन्यू हेड टू हेड मतलब बॉलिंग नहीं किए हैं मैच में, हेड टू हेड में वेन्यू पे बैटिंग नहीं किए हैं, बॉलिंग भी नहीं किए हैं।
टी ट्वेंटी में सत्ताईस की औसत है, दस मुकाबले में मतलब दस पारी में चौदह विकेट भी इनके नाम है, लेकिन बॉलिंग काफ़ी कम करते हैं, मतलब चार में से किसी एक मैच में बॉलिंग कर सकते हैं। वैसे एज अ बैटर ही आप अपनी टीम में प्रेफर करना। बैटिंग से फर्स्ट इनिंग में तीस की औसत है, चेजिंग करते हुए चौबीस की औसत है। आसिफ शेख की बात करते हैं, ये हार्ड हिटर करारे बैटर हैं। वैसे फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, लेकिन ये खिलाड़ी बहुत लाजवाब है, मैंने इनको खेलते हुए देखा है। हेड टू हेड में एक मैच खेले हैं, सत्रह किए हैं। फर्स्ट इनिंग में बैट करते हुए चौबीस की औसत है, वेन्यू पे बता रहा हूँ, और नहीं ओवरऑल टी ट्वेंटी में इनकी चौबीस की औसत है और वेन्यू पे खेले नहीं है। फर्स्ट इनिंग में अट्ठारह की औसत है, चेजिंग करते हुए उनतीस की औसत है। चेजिंग करते हुए ज़्यादा स्पेशल ये खिलाड़ी रहते हैं भाई। सत्ताईस मुकाबले में सात सौ चौबीस रन है, उनतीस की औसत है। अनिल शाह की बात करते हैं, डेटा आप इनका देखना चाहो देख सकते हो, उतना कोई खासा इंप्रेसिव रिकॉर्ड नहीं है, ड्रॉप ही करके चलना है। रोहित कुमार पौडल जो कि इनके टीम के कैप्टन भी है, हालिया फॉर्म देखिएगा, साठ रन पाँच रन एक विकेट, ये दो अच्छी पा रही हैं। हेड टू हेड वेन्यू पे कभी बैटिंग बॉलिंग मिली नहीं है। बाकी ओवरऑल टी ट्वेंटी में अट्ठाईस की औसत है, बावन मुकाबले के दस पारी में बॉलिंग करते हुए सात विकेट इनके नाम है। फर्स्ट इनिंग में सत्ताईस की औसत है, छः पारी में छः विकेट इनके नाम है। चेजिंग करते हुए अट्ठाईस की औसत है, चार पारी में एक विकेट इनके नाम है। तो एज अ बैटर खेलेंगे, बॉलिंग से आप ज़्यादा इनके ऊपर रिलाई मत करना, ठीक है। संदीप जोरा की बात करते हैं, उतना कोई खासा फॉर्म नहीं है। ओवरऑल टी ट्वेंटी में मात्र उन्नीस की औसत है, फर्स्ट बैट में बीस की औसत है, चेसिंग करते हुए अट्ठारह की औसत है, ग्रैंड लीग में देख लेना। कुशल माला, उतना इनका भी कोई इंप्रेसिव डेटा है नहीं, एक मुकाबले में ये खेले हैं, बॉलिंग से एक विकेट मिला, बैटिंग से खाता नहीं खुला है। ओवरऑल देखो टी ट्वेंटी में अट्ठाईस की औसत है, छब्बीस पारी में उन्नीस विकेट इनके नाम है। तो बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। अब देखो फर्स्ट इनिंग में जब ये बैट करते हैं भाई तो चौवालीस की औसत हो जाती है बढ़ के, जहाँ पे सत्रह पारी में फर्स्ट इनिंग में ग्यारह विकेट भी इनके नाम है और चेजिंग करते हुए बिल्कुल ही आधे से भी कम हो जाती है, मात्र सोलह की औसत है, नौ पारी में आठ विकेट इनके नाम है। वैसे देखो ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं तो दोनों पारी में इंपॉर्टेंट है, लेकिन स्पेशल ये फर्स्ट इनिंग के बैट में रहने वाले हैं। दीपेंद्र सिंह ऐरी की बात करते हैं, उतना कोई खासा फॉर्म नहीं है, हेड टू हेड में एक मुकाबले में सत्ताईस रन है, वेन्यू पे ये बैटिंग बॉलिंग किए नहीं है। टी ट्वेंटी में ओवरऑल सैंतीस की औसत है, वहीं बयालीस पारी में बॉलिंग से तैंतालीस विकेट इनके नाम है। फर्स्ट इनिंग में भाई पचास की औसत है, ध्यान रखना, वहीं बॉलिंग से तेईस पारी में तेईस विकेट भी इनके नाम है। चेसिंग करते हुए अट्ठाईस की औसत है भाई, उन्नीस पारी में बीस विकेट भी इनके नाम है। मंगोलिया के अगेंस्ट इन्होंने याद होगा ग्यारह की बारह गेंदों में और दस बारह गेंदों में अर्धशतक इन्होंने लगा दिया था, जहां तक मुझे याद आ रहा है। एक ही ओवर में पांच करारे छक्के इन्होंने मारे थे। युवराज सिंह का रिकॉर्ड टूटते टूटते बचा था, आ, मतलब फास्टेस्ट टी ट्वेंटी का इन्हों तो इन्होंने तो रिकॉर्ड अपने नाम ही रखा है अगेंस्ट मंगोलिया, लेकिन वहाँ पे युवराज के छः छक्कों का रिकॉर्ड बचा था। गुलशन झा का हालिया फॉर्म ठीक ठाक है, हेड टू हेड में बैटिंग बॉलिंग मतलब खेले ही नहीं है कभी। ओवरऑल टी ट्वेंटी में इक्कीस की औसत है, बॉलिंग से चौबीस पारी में उन्नीस विकेट इनके नाम है। फर्स्ट इनिंग में चौबीस की औसत है, तेरह पारी में नौ विकेट इनके नाम है। चेजिंग में देखिएगा मतलब सेकंड बॉल में ग्यारह पारी में दस विकेट इनके नाम है। इंपॉर्टेंट खिलाड़ी, आप अपनी टीम में इनको चाहो तो जगह दे सकते हो, बिकॉज बैटिंग बॉलिंग दोनों करके चलने वाले इनको बहुत कम लोग टीम में ट्राई कर रहे हैं। जीएल में एज अ डिफरेंशियल बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं।
सोमल कामी की बात करते हैं, हालिया फॉर्म ठीक ठाक सा है क्योंकि ये बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेते हैं, लेकिन विकेट टेकिंग एबिलिटी इनकी बहुत अच्छी नहीं है। मात्र देखो अड़सठ पारी में इकसठ विकेट इनके नाम है, मतलब कम से कम एक ही विकेट निकाल पाते हैं। अब देखो फर्स्ट इनिंग में अड़तीस पारी में तीस विकेट है, चेजिंग में तीस पारी में इकतीस विकेट है, तो उतना मतलब विकेट टेकर नेचर की ये मुझे खिलाड़ी लगते नहीं है। संदीप लमी छने इंपॉर्टेंट खिलाड़ी, इनफैक्ट सीवीसी वाले खिलाड़ी हैं। हेड टू हेड में भी एक मैच पहले खेले जहां पे तीन विकेट इन्होंने निकाला है। बाकी देखो चौवन पारी में भाई सौ विकेट इनके नाम है, लाजवाब खिलाड़ी है, सीवीसी करके चल सकते हो। फर्स्ट इनिंग में छत्तीस मुकाबले में साठ विकेट है, चेजिंग में और भी इंपॉर्टेंट है भाई, अट्ठारह में चालीस विकेट है, मतलब दो विकेट से भी ज़्यादा निकालते हैं जब ये सेकंड बॉल करने आते हैं। अविनाश बोहरा इंपॉर्टेंट उतना नहीं लग रहे हैं, हाँ, लेकिन हेड टू हेड में पहले एक मैच खेले हैं, दो विकेट इनको मिला है। टी ट्वेंटी में देखिएगा उनसठ पारी में पचहत्तर विकेट इनके नाम है। फर्स्ट इनिंग में सैंतीस पारी में उनचास विकेट इनके नाम है, चेजिंग में बाईस में छब्बीस विकेट इनके नाम है। वैसे ओवरऑल फर्स्ट पारी में ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बाकी देखो जो भी खिलाड़ी बेंच पे हैं, जैसे कमल सिंह आयरी हो गए, ललित राजवंशी हो गए, आप इनका डेटा देख सकते हो। समरी आप लोगों को थोड़ा मैं नीचे बता देता हूँ कुछ टॉप परफॉर्मर खिलाड़ी। Kushal Bhurtel head to head में देखोगे एक मैच है चौंतीस रन है, लेकिन एक मैच के बेस पे जज नहीं कर सकते। लमी छने तो अच्छे खिलाड़ी हैं, एक मैच में तीन विकेट इनके नाम है, लेकिन ओवरऑल टी ट्वेंटी का भी रिकॉर्ड काफ़ी इंप्रेसिव है, तो ये इंपॉर्टेंट है। बोहरा को जीएल में ज़रूर देख लेना, एक मैच में दो विकेट इनके नाम है। वेन्यू पे किसी खिलाड़ी ने ज़्यादा मतलब खेला ही नहीं है। स्मॉल लीग में देखो safe captain vice captain Dillon Heyliger और गुलशन झा और कुशल ब्रूटल संदीप लमी छने के साथ जा सकते हो। हर्ष ठाकरे का नाम इसमें इंक्लूड कर लेना। बाकी कलीम सना को फर्स्ट इनिंग के बॉल में भी वीसी ट्राई कर सकते हो। बाकी चलिए देखते हैं आज के मैच से रिलेटेड हमारी क्या कुछ फैंटेसी टीम बनकर रेडी हो रही है। तो दोस्तों देखो टीम की बात करते हैं, उससे पहले उम्मीद है कि वीडियो आप लोग देखकर समझ के आ रहे होगे। भाई देखो आप ही लोगों के लिए वीडियो है, डिमांडिंग वीडियो है, क्योंकि ये सब जो मैचेस होते हैं काफ़ी कम लोगों के पास नॉलेज होती है। अगर ऐसे में आप लोग मेरी वीडियो पूरी वॉच करके आ रहे होगे ना, तो जो भी चीज़ें मैं बताऊंगा समझाऊंगा आप लोग अच्छे से रिलेट कर पाओगे। और उम्मीद है जो लोग अभी तक वीडियो देख रहे हैं भाई, मतलब उनको तो बहुत मज़ा आया होगा, तो वो लोग यार अच्छा सा कमेंट ज़रूर करेंगे ताकि वीडियो को आगे यूट्यूब रिकमेंड करे, ठीक है। जो लोग चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर लेंगे। बाकी देखो छोटा सा काम करना है ताकि इस मैच से रिलेटेड कोई भी अपडेट आए मैं आप लोगों को अपडेट कर पाऊँ, तो उसके लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में telegram चैनल का लिंक है, आप सिंपली से ज्वाइन कर लेना, ठीक है। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बाकी हाँ एक और इंपॉर्टेंट बात आप लोगों से कहना चाहूँगा कि इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Choice 11 और Boom11 एप्लीकेशन है, दो एप्लीकेशन है। थर्टी परसेंट का जो आप टीडीएस वगैरह देते हो ना, इन दोनों एप्लीकेशन पे आपको नहीं देना पड़ेगा। तो बहुत अच्छी एप्लीकेशन है, आप दोनों पे साइन अप जरूर कर लेना। चलिए विकेट कीपर सेक्शन से स्टार्ट करते हैं। तो आसिफ शेख को लेके चल रहा हूँ, मोवा का ओडीआई का जो क्वालिफायर के मैचेस खेले जा रहे थे, फॉर्म अच्छा था, अगर चाहो तो आपने अपने टीम में इंक्लूड कर सकते हो।
देखो बैटिंग सेक्शन से बात करते हैं तो रोहित कुमार पौडल और एरन जॉनसन को लेके चल रहा हूँ। क्यों लेके चल रहा हूँ भाई, पहले ही मैंने कहा कि जो लोग वीडियो देखे होंगे वो अच्छे से समझ रहे होंगे, जो नहीं देखे वो ऐसे भी नहीं समझ पाएंगे। देखो कीटोन का विकल्प है, दलीवाल का विकल्प है, पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं, ओडीआई क्वालिफायर के मैचेस में बॉलिंग कर रहे थे, लेकिन यहाँ पे टी ट्वेंटी का मैच है तो मुझको लगता नहीं है बॉलिंग करेंगे, तो एज अ बैटर मैं इन दोनों पे रिलाइव नहीं कर पा रहा हूँ। एरन जॉनसन इंपॉर्टेंट लग रहे हैं। बाकी दिलजीत बाजवा को सेकंड इनिंग में ट्राई कर लेना, इंपॉर्टेंट हो सकता है। मैंने वीडियो में स्टैट्स दिखाया है किसको फर्स्ट इनिंग में ट्राई करना है, किसको सेकंड इनिंग में ट्राई किया है, ताकि जो भी आपके डाउट है क्लियर हो पाए। वीडियो इसी वजह से है, नहीं तो मैं भी चाहता तो बाकी लोगों की तरह सिर्फ एप्लीकेशन ओपन करके खिलाड़ी सिलेक्ट करके आप लोगों को बता सकता था। भाई पाँच से छः सालों का फैंटेसी एक्सपीरियंस है, ठीक है, लेकिन मैं आप लोगों के लिए प्रॉपर वीडियो बना रहा हूँ, प्रॉपर जानकारी दे रहा हूँ। देखो बात करते हैं ऑलराउंडर से, तो हिलेंगर, गुलशन झा, ब्रूटल और साद बिन जफर, हर्ष ठाकरे, फिर नीचे से दीपेंद्र सिंह आरी को मैंने ट्राई किया है, के माला को जीएल में देख लेना। ये छः के छः ऑलराउंडर मस्ट पिक वाले ऑलराउंडर मेरे ख्याल से तो रहने वाले हैं, इनको ड्रॉप करना काफ़ी रिस्की भरा काम हो सकता है, ठीक है। देखो बॉलिंग सेक्शन से बात करते हैं तो संदीप लमिछाना और कलीम सना को मैंने अपनी टीम में ट्राई किया हुआ है। बाकी देखो सोमल कामी का उतना मतलब इंप्रेसिव डेटा नहीं है, ऑन एन एवरेज एक विकेट निकाल के दे सकते हैं, उतना विकेट टेकर एबिलिटी समझ नहीं आती है। केसी करण को आप ट्राई कर सकते हो, एल राजवंशी बहुत ज़बरदस्त खिलाड़ी हो सकते हैं आज के मैच में। सेकंड बॉल में आप इनके ऊपर ज़रूर ध्यान रखना। बाकी सबके बारे में तो मैंने आपको वीडियो में तो समझाया ही है। बाकी देखो बात करते हैं दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो हर्ष ठाकरे मेरे कैप्टन है, वाइस कैप्टन मेरे हिलेंगर रहने वाले हैं। आप लोगों को विकल्प दे देता हूं, आप किसको करके चल सकते हो। बाकी देखो जो मेरी टीम है ना, मैं पर्सनली मुझको लगता है कि कनाडा की टीम विन कर सकती है, फिर भी मैंने एक बैलेंसिंग कॉम्बिनेशन ही ट्राई किया है क्योंकि टी ट्वेंटी का मैच है और नेपाल की टीम को भी टी ट्वेंटी का एक्सपीरियंस अच्छा खासा। बाकी वीसी चाहो तो आप संदीप लमिछाने के साथ जा सकते हो, सी भी बना सकते हो, साद बिन जफर के साथ जा सकते हो, कलीम सना को फर्स्ट इनिंग के बॉल में ट्राई कर सकते हो। बाकी कुशाल ब्रूटल, दीपेंद्र सिंह आरी का भी विकल्प है। तो ये आपके ऊपर कुछ डिसीजन है, ज़रूरी नहीं है कि टीम कॉपी पेस्ट करो, ताकि वीडियो आप ही लोगों के लिए है और उसके ऊपर भी टीम कॉपी पेस्ट करोगे तो फिर कोई मतलब तो रह नहीं जाएगा। तो उम्मीद है आप लोग चीज़ें समझो, ठीक है, कॉपी पेस्ट करने से नहीं सीख पाओगे। बाकी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में telegram चैनल का लिंक है, ज्वाइन कर लेना और Choice 11 Boom11 application पे साइन अप कर लेना। वीडियो पे लाइक एम रखता हूँ, पचास लाइक एम होगा, ठीक है। उम्मीद है आप लोग जरूर कर दोगे यार, डिसअपॉइंट मत करना। बाकी वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, जो लोग चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब करना। बाकी मिलते हैं और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।